आप देख रहे हैं JAI BHARAT TV.
दीपेंद्र का जो जो नाइन्टी परसेंट हाथ अब दिव्यांग हो चुका है, जिस प्रकार से उसकी भरपाई भी अब तिबोली करेगा। अब जो इस प्रकार से डराने धमकाने का जो नोटिसों से काम कर रहे हैं, अब इससे काम नहीं चलेगा। हमारे प्रदेश में ही हमारे लोगों के साथ अगर ऐसा शोषण हुआ तो ये कब तक चलता रहेगा। जिस प्रकार से उन्होंने नोटिस में लिखा है कि चीज़ें जो भी हुई है कि हमें ब्लैकमेल किया है, ये चीज़ की है, अगर उसके लिए वो माफ़ी नहीं मांगे तो तिबोली पे तालाबंदी भी होगी।
तीन ही ऑप्शन है, बॉबी पंवार क्या करेंगे?
देखिए, बॉबी पंवार के ऊपर जो आरोप लगे हैं वो साबित भी करने पड़ेंगे। अगर साबित कर पाओगे तो अगर जेल जाना होगा जेल भी जाएंगे।
उत्तराखंड बेरोजगार संघ के अध्यक्ष बॉबी पंवार यूं तो हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। सुर्खियों में इसलिए रहते हैं क्योंकि बेरोजगारों के मसले उठाते रहते हैं। केवल बेरोजगारों से जुड़ा मुद्दा नहीं, बल्कि उत्तराखंड पहाड़ के युवाओं में जब कभी भी कहीं पर भी किसी भी संस्थान में कोई संकट आता है तो बॉबी पंवार पहली पंक्ति पर आपको नजर आते हैं। इस बात का खामियाजा अब उनको भुगतना पड़ रहा है, इसलिए क्योंकि अभी हाल ही में एक होटल में कर्मचारियों के शोषण की आवाज़ उठा रहे थे, उसके बाद इन पर 50 लाख के मानहानि का मुकदमा दर्ज किया गया, केस कर दिया गया है। 50 लाख के मानहानि का केस तो ये था ही, इससे पहले भी कई मामले इन पर आए हैं, यानी कि लाखों की मानहानि के मुकदमे अभी ये झेल रहे हैं। आज हम चर्चा इसी विषय में कर रहे हैं कि युवाओं की आवाज़ उठाना, दबे कुचलों की आवाज़ उठाना और उस आवाज़ को उठाते हुए जब इतनी मोटी रकम के मानहानि के मुकदमे कोई युवा झेलता है तो कैसे सरवाइव करता है, उस पर हम आज चर्चा कर रहे हैं। बॉबी भाई, पहले तो आप ये बताइए कि ये मानहानि के मुकदमे कितने लग चुके हैं?
देखिए, मानहानि के मुकदमे तो लग ही रहे हैं, जिनके खिलाफ भी आवाज़ उठा रहे हैं और उनको लगता है कि आवाज़ को दबाने के लिए इनको नोटिस थमाया जाए या मानहानि के मुकदमे कर दिया जाए या झूठी एफआईआर दर्ज करवा दी जाए, ये तो तमाम प्रकार की प्रक्रियाएं चल रही है। परंतु मैं ये कह रहा हूँ कि क्या इस लोकतांत्रिक व्यवस्था में किसी असहाय व्यक्ति की, किसी गरीब व्यक्ति की आवाज़ उठाने के बाद इस प्रकार के इस लोकतांत्रिक व्यवस्था में कोई प्रावधान तो नहीं था कि आप नोटिस थमवा दो या आप इस प्रकार से हम पे केस डाल दो। तो ये चीज़ें जो चल रही है इसके खिलाफ लड़ाई जारी है और आगे भी जारी रहेगी, मैं ये कहना चाहता हूँ। जी।
ये जो होटल वाला मसला आया था, जो 50 लाख के आप पर मानहानि का मामला चल रहा है, पहले तो आप बताइए कि वो मसला है क्या और क्यों आप पर इतनी मोटी रकम मानहानि की थोप दी गई है?
देखिए, यहाँ पर एक अभी होटल की ओपनिंग हुई थी बाईस के कुछ एंड में, तो जब हुई थी तो वहाँ पर जो पहला बैच रखा गया था उसमें ग्यारह का जो स्टाफ था, उसमें ग्यारह का स्टाफ जो था नवंबर में रखा गया, तो उन्होंने नवंबर, दिसंबर, जनवरी तक वहाँ पर जॉब की गई। उनकी सैलरी टाइम से नहीं दी जाती थी, तमाम प्रकार का शोषण किया जाता था, उन्हें एक तरीके से कहें कि अभद्र व्यवहार उनके साथ किया जाता था। तो उन्होंने वहाँ से नौकरी छोड़ने का निर्णय लिया और नौकरी छोड़ने का निर्णय लिया तो उनको नवंबर दिसंबर की सैलरी तो दी, परंतु जनवरी में किसी की सैलरी नहीं देगी और उनको कहा कह दिया कि सैलरी नहीं देनी है।
वो लोग वहाँ से उनको निकाला गया। और फिर उसके बाद क्या होता है कि जब ये मामला हमारे संज्ञान में आता है, और ये मामला इसलिए संज्ञान में आता है कि जब अभी 28 फरवरी का दिन था, जब एक जो दीपेंद्र जो लाल हमारे एक साथी है, वो टिहरी जनपद के रहने वाले हैं, वो भी उसी होटल में काम करता था। होटल में काम करने के दौरान ऑन ड्यूटी उसके हाथ में चोट लगती है और चोट इतनी घातक होती है कि आप अगर उसके फ़ोटो देखोगे, उसकी वीडियो देखोगे तो मुझे लगता है कि अब तो मतलब उसका हाथ जो है वो 90% डैमेज हो चुका है और ज़िंदगी में वो उस हाथ से कुछ ऐसा काम, भारी भरकम काम नहीं कर पाएगा। तो जब ये मामला उठा तो हम तक ये बात पहुंची कि इस प्रकार से हुआ है। जब उसे यहाँ से हॉस्पिटलाइज किया गया तो पहले दून हॉस्पिटल ले गया, वहाँ पर मना कर दिया और वहाँ से रेफर ऋषिकेश एम्स के लिए कर दिया गया था। उनके साथ जो लड़के गए थे, उनके साथ लड़के गए थे तो एक उन्होंने गार्ड को भेजा था और एक वहीं पर जो बर्तन जो धोते हैं उनको भेजा था, जो उनका फोर्थ क्लास जो कर्मचारी था। अब उन्हें भेजा तो उन्हें पता ही नहीं कहाँ पर क्या करना है, कहाँ ले जाना है, जो चीज़ें हैं सारी। रास्ते में देखिए क्या हुआ कि रास्ते में जब ले जाते हुए एम्बुलेंस का पट्टा टूट जाता है, जब लेटा रखा होता है उस बंदे को, वो फिर से गिर जाता है तो वो पूरा खून से फिर लथपथ हो जाता है, खून से वो सारी चीज़ें होती है। उसके बाद देखिए एडमिट होने के बाद सात बोतलें उसे खून चढ़ती है, फिर दस बोतलें यूनिट जो होती है वो अलग से डिमांड की जाती है। उसके लिए वहीं के लोग जो दीपेंद्र के जो और साथी हैं, उनके गांव के हैं, उनके भाई बंधु हैं, उन्होंने गांव से लड़कों को बुलाकर दस यूनिट और खून वहाँ पर ब्लड डोनेट किया, तब जाके दीपेंद्र को चढ़ाया। अब ये है कि जो प्रक्रिया थी हुई, परंतु जब यहाँ से वो ऐसी घटना हुई होटल मैनेजमेंट की ओर से, होटल के मालिक की ओर से, उसके बाद दीपेंद्र को बिल्कुल अनदेखा कर दिया। उन्होंने ना एडमिट करने के बाद ये पूछा कि कौन कहाँ पर एडमिट है, स्वास्थ्य कैसा है, क्या आ, स्वास्थ्य में कोई सुधार है, ना ये पूछा ना कि कितना खर्चा आपके ट्रीटमेंट में आ रहा है, ना ये पूछा कि दवाइयों का क्या खर्चा आ रहा है। जब ये सारी चीज़ें हुई, जब उसकी अनदेखी हुई तो हम तक ये बात पहुंची, तो हमने होटल में जाकर उनके जो टिबोली में जाकर उनके जो मालिक है उनसे मिलने की कोशिश की, पर वो यहाँ नहीं थे। उसके बाद यहाँ पर जो उनके मैनेजर है उनसे हम मिले और मैनेजर ने वाइस जो प्रेसिडेंट है इनके टिबोली के, उनसे बात करवाई और उन्होंने कहा कि एक सहानुभूति दी कि दीपेंद्र अपना लड़का है, इनके इलाज का खर्चा हम उठाएंगे, दवाई का हम उठाएंगे, प्रोटीन विटामिन जो भी देना होगा उसका हम उठाएंगे। परंतु हम वहाँ से आगे कि ठीक है उस लड़के का ट्रीटमेंट हो जाएगा। परंतु कुछ दिनों बाद जब हमें फिर से ये सूचना मिलती है कि वहाँ पर उन्हें कोई कॉल नहीं किया गया, वहाँ उन्हें कोई इस प्रकार की सहायता नहीं की गई, तो हमें बड़ा दुख हुआ और हमने एक टीम फिर से अपनी टिबोली पर भेजी और उस दिन वाइस प्रेसिडेंट को यहाँ बुलाया गया। उन्होंने कहा कि दीपेंद्र को हम फिर पूरा सहयोग करेंगे, जबकि उस दौरान तक कुछ नहीं किया नहीं था, और कहा कि अगर वो नौकरी करना चाहे उसे नौकरी भी देंगे, बहुत सारी चीज़ें कही। परंतु फिर से हमारी टीम ने कहा कि आप इस पर जल्दीबाजी में आप इसको करिए और ज़्यादा लेट हो रहा है तो आप करिए। तो हम उस दिन भी वापस हमारी टीम आ गई और उन्होंने उसके बाद भी कुछ नहीं किया। हमने अपनी एक टीम उनके गांव में भेजी और देखा कि किस गरीबी में वो परिवार जी रहा है। एक माँ, ऐसी माँ जिनका केवल एक बेटा है और वो दीपेंद्र है जो अब दिव्यांग हो चुका है। तो बड़ा दुख हुआ वो देखकर। जब ये चीज़ें हमने देखी, जब हमने इस इन चीज़ों को देखा तो हमसे रहा नहीं गया। हम फिर से तिबोली में गए, वो दीपेंद्र भी आया था, उनके माता भी आई थी, उनके परिजन और भी आए थे और हमारे साथ ही गए थे। हमने उस दिन दिल्ली से वाइस प्रेसिडेंट को बुलाया और वो साढ़े तीन चार बजे जब पहुँचे तो हमने दोनों कंडीशनें रखी। आपके होटल में जो शोषण हो रहा है वो इसलिए हमने कहा कि दीपेंद्र के साथ जो हुआ, जैसी भी जो कंडीशन थी, आपका फ़र्ज बनता था कि ऑन ड्यूटी किसी के साथ इस प्रकार की घटना हुई है तो उसको आप सहयोग करें, उसका ट्रीटमेंट करवाएं, इलाज करवाएं। ऐसा उन्होंने कुछ नहीं करवाया। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम तीन दिन में ये मसले को सुलझा कर आपको कह देंगे जो भी कहना होगा। फिर हमने बात रखी उन ग्यारह लड़कों की सैलरी देने की कि आपने इनकी सैलरी क्यों नहीं दी। वो श्रम जो कार्यालय है वहाँ पर उन्होंने डाला था अपनी शिकायत को, तो वहाँ पर चार तारीखें दी, दी गई थी लेबर कोर्ट द्वारा। और उसके बाद चार तारीखों में बच्चे तो आ रहे थे, जो वो कोई भोपाल में जॉब कर रहा था, वहाँ से खर्चा करके यहाँ आ रहा था, परंतु यहाँ से होटल का मालिक या होटल का कोई स्टाफ वहाँ तक चारों तारीखों में नहीं गया। ये बड़ा हमें दुख हुआ कि इस प्रकार का ये जो शोषण चल रहा था। अब हमने वो बात भी रखी तो उन्होंने कहा कि इनकी सैलरी दी जाएगी। ये सारी बात जब पूरी हुई तो हम आ, हमने कहा कि उन्होंने कहा कि तीन दिन का ये समय है। हमने कहा ठीक है, तीन दिन बाद देख लेंगे। हम वापस आ गए। होता क्या है, तीन दिन वो सुलझाने के लिए नहीं, तीन दिन शायद वो उलझाने के लिए, तो और तीन दिन बाद हमें नोटिस भेज दिया जाता है। नोटिस में लिखा जाता है कि बॉबी पंवार आए हैं जो प्रदेश अध्यक्ष है उत्तराखंड बेरोजगार संघ के, हमारे होटल में आए, धमकाया गया, वो शो कर रहे हैं। ये चीज़ें जो उन्होंने कही है नोटिस में। उसके बाद कहा कि एक यूके वाणी चैनल है जो एक प्रोपेगेंडा फैला रही है, इस प्रकार से जो एक तरफा खबरों को दिखा रही है। फिर कहा कि दीपेंद्र लाल है, वो हमारे उसको छवि को धूमिल कर रहा है। ये इस प्रकार का जो नोटिस दिया गया, पचास लाख का एक नोटिस थमाया गया। अब बिल्कुल जब नोटिस थमाया जाता है तो हमें हम पूछते हैं कि दीपेंद्र कोई आपको सहायता तो नहीं की इन्होंने जो आप हमारी डिमांड थी, तो उन्होंने कहा नहीं।
मानहानि का,
परंतु हाँ, अब नोटिस थमाने के बाद सबसे बड़ी बात क्या है कि इन्होंने क्या करा, उन ग्यारह लड़कों को लेबर कोर्ट में बुलाकर उनकी सैलरी दे दी।
जिसके लिए लड़ाई चल रही थी।
बिल्कुल बिल्कुल। अब अब नोटिस का देखिए, नोटिस में कह रहे कि हमारी छवि धूमिल होगी, है छवि छवि धूमिल हुई है तो उसका कारण तुम खुद हो। अगर हम गलत थे तो तुमने ग्यारह लोगों को सैलरी कैसे दी?
और अगर हम अगर सही है अगर सही है तो नोटिस क्यों भेज रहे हो? ये सारे कारण है। अभी तो सैलरी दी है, अब हम ये भी कहेंगे उन 11 लोगों ने चार बार तारीखों में आए हैं। कुछ बच्चे भोपाल में जाकर जॉब कर रहे थे, वहाँ से एक बारी का पाँच हज़ार रुपये लगता है आने जाने का, तो वो वो कहाँ से देगा? उसकी भरपाई कौन करेगा? उसकी भरपाई भी तिबोली करेगा। और दीपेंद्र का जो जो नाइन्टी परसेंट हाथ अब दिव्यांग हो चुका है जिस प्रकार से, उसकी भरपाई भी अब तिबोली करेगा। अब जो इस प्रकार से डराने धमकाने का जो नोटिसों से काम कर रहे हैं, अब इससे काम नहीं चलेगा, क्योंकि ये साबित हो चुका है कि गलत गलती तो तिबोली की थी। अगर गलती नहीं थी तो ग्यारह लोगों को सैलरी कैसे दे रहे हो? आपने उनको ज्वाइनिंग लेटर दिया था और ज्वाइनिंग लेटर के बाद जब उन्होंने जॉब छोड़ी तो आपने उनका जो रिजेक्शन लेटर है वो उन्होंने एक्सेप्ट किया है। तो ये चीज़ें जो है, ये अब मैं ये कहना चाहता हूँ, क्या हमारे प्रदेश में, जिस प्रदेश को बनाने में चौवालीस से अधिक शहादतें हुई है, हमारे प्रदेश में ही हमारे लोगों के साथ अगर ऐसा शोषण हुआ तो ये कब तक चलता रहेगा? हमारी चिंता ये है कि अभी ये हो रहा है, पहले ग्यारह लड़कों के साथ उन्होंने नाइंसाफ़ी की, उनकी कोई सुनवाई नहीं थी। जब दीपेंद्र के साथ हुआ तो दीपेंद्र का जब मामला हमारे संज्ञान में आया, हमने जब उस पर अपनी बातें रखी, अपने ए, उस पर कार्रवाई करी, तो जाकर वो ग्यारह लड़के हमारे संपर्क में आए। तो ऐसे ना जाने कितने लोगों के साथ गलत हो रहा है। हमारी चिंता ये है, और हमारी चिंता इसलिए कि हमारे लोग जो पहाड़ के ईमानदार लोग हैं, जो अपने पूरी ईमानदारी से पूरा काम करते हैं, जो भी उन्हें काम सौंपा जाए, उनके साथ अगर इस प्रकार की चीज़ें होंगी, इस प्रकार की घटनाएं होंगी, तो ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी और इसके खिलाफ मुखर होकर आवाज़ उठाई जाएगी। वो तिबोली ग्रुप हो, कोई भी हो, कोई सा भी कोई व्यक्ति हो, कितना ही पहुंच वाला व्यक्ति हो, उसके खिलाफ अगर कोई ऐसा करता है तो उसके खिलाफ पुरजोर विरोध किया जाएगा और मुखर होकर लड़ाई लड़ी जाएगी।
तो वो जो मानहानि का नोटिस है वो तामील हो चुका है, आपको मिल चुका है, आप क्या तैयारी कर रहे हैं? अब आपको तो वकील ढूंढने पड़ेंगे, लड़ना पड़ेगा।
देखिए, हम उनको उस नोटिस का जवाब भी भेजेंगे और उसके बाद अगर आगे की लड़ाई भी लड़नी पड़े वो भी लड़ेंगे। परंतु मुख्य उद्देश्य फिलहाल हमारा ये है कि हमारे लोगों के साथ जो ये घटनाएं हो रही है, ये घटनाएं बार बार ना दोहराएं, ये घटनाएं हमारे लोगों के साथ बार बार ना हो, उसके लिए ऐसे लोगों को सबक सिखाने की ज़रूरत है, जिसके लिए हम पूरी तैयारी कर रहे हैं। और अगर तिबोली जिस प्रकार से उन्होंने नोटिस में लिखा है कि चीज़ें जो भी हुई है कि हमें ब्लैकमेल किया है, ये चीज़ की है, अगर उसके लिए वो माफ़ी नहीं मांगे तो तिबोली पे तालाबंदी भी होगी। तिबोली अगर चलना है उसे, अगर होटल व्यवसाय अगर करना है उत्तराखंड देहरादून में, तो वो बिल्कुल प्यार प्रेम से करें। इस प्रकार से शोषण कर कर वो अगर करेगा तो उस पर तालाबंदी होगी और हो सके तो होटल को भी बंद करवाएंगे। ऐसे लोगों की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है जो इस प्रकार से हमारे लोगों के साथ शोषण करेगा।
बॉबी भाई, वैसे तो मानहानि का मामला है, कई आते रहते हैं, कोर्ट में भी सुनवाई होती है, अधिकतम सज़ा दो साल की। अभी जब राहुल गांधी कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष पर यह मामला आया तो उनकी तो सांसदी भी चले गई, दो साल की सज़ा भी हो गई। हालांकि अभी हाईकोर्ट में मामला है, सुनवाई पे होना है, विचाराधीन है।
आप क्या करेंगे? 50 लाख कहाँ से लाएंगे? या आप अदालत में जाकर माफ़ी मांगने वाले हैं, या 50 लाख जुटा लेंगे, या जेल जाएंगे? तीन ही ऑप्शन है। बॉबी पंवार क्या करेंगे?
देखिए, बॉबी पंवार के ऊपर जो आरोप लगे हैं वो साबित भी करने पड़ेंगे। अगर साबित कर पाओगे तो अगर जेल जाना होगा जेल भी जाएंगे, तो अगर साबित नहीं कर पाओगे तो अपना सोचो तुम्हारा क्या होगा। क्योंकि हम लड़ाई ज़रूर लड़ रहे हैं, हम गरीब असहाय लोगों की लड़ाई लड़ रहे हैं, बेरोजगारों की लड़ाई लड़ रहे हैं। उसके ऊपर तुम अगर ये सोचो कि इनको द-, दबाया जा सकता है, कुचला जा सकता है, तो तुम्हारी गलतफहमी है। हम लोगों ने बिल्कुल जेन्युइन तरीके से, अ, उस चीज़ को उठाया है और आप लोग गलत थे, इसलिए वो 11-12 लड़के, 11 और दीपेंद्र 12 लड़के हो गए, और नोटिस देने के बाद उन्हें अगर सैलरी दे दी है तो वहीं पर खंडन पूरा हो जाता है, ये आप सोच सकते हैं। अगर हम गलत होते तो हम तो कहते हैं कि अगर गलती कभी हमसे हो भी जाती है तो उसमें माफ़ी मांगने में कोई दिक्कत नहीं, पर जहाँ पर गलती हुई ना हो और वहाँ पर कोई डराने धमकाने के लिए या हमें दबाने के लिए इस प्रकार की अगर कोई रणनीति अपनाता है तो उसके खिलाफ भी उसी रणनीति के साथ खड़ा हुआ जाएगा। फिर बाकी तो ऊपर वाले के हाथ में जो भी होगा उसके लिए हम, अ, प-, हमेशा तैयार हैं और आगे लड़ते रहेंगे।
बिल्कुल, देखिए एक न्याय की लड़ाई थी और जो युवा जिस तरह से होटल के व्यवसाय उत्तराखंड में फल फूल रहे हैं, हर एक कदम में बाहर से आए लोग बड़े-बड़े रिसोर्ट यहाँ पर बनाते हैं और उत्तराखंड के लोग उसमें काम करते हैं, उनका शोषण होता है, उसी की आवाज़ बॉबी पंवार उठा रहे थे। तो एक बात तो इन्होंने साफ कर दी है कि 50 लाख का मानहानि का केस है, ना ये 50 लाख देना चाहते हैं, ना इनके पास हैं। माफ़ी मांगने का सवाल नहीं पैदा होता क्योंकि युवाओं से जुड़ी हुई आवाज़ है, ये वो उठाते रहेंगे। अब आप कोर्ट में साबित करिए, ये चैलेंज दिया है बॉबी पंवार ने, क्योंकि एक तरह से खंडन होटल की तरफ से हो ही चुका है, क्योंकि जिन 11 युवाओं की लड़ाई लड़ रहे थे, जिनकी सैलरी नहीं मिली थी, वो सैलरी देनी पड़ी और उसके बाद आ, नोटिस थमा दिया गया मानहानि का, और जिसे झेलने के लिए बॉबी पंवार का कहना है कि वो तैयार हैं और लड़ाई उनकी जारी रहेगी, वो युवाओं की आवाज़ को दबने नहीं देंगे। कैमरा मयूर उपाध्याय के साथ हेम भट्ट, JAI BHARAT TV.